रिया चक्रवर्टी की कॉल डेटेल रिकॉर्ड में एक नाम आमिर खान का भी सामने आया है। इस वक्त रिया और उनके घरवालों से CBI और ED पुश्टाश में जुटी है। रिया के कॉल डेटेल में बॉलवुड के और भी कई बड़े सेलिब्रिटीज के नाम हैं जिसमें आदित रोय कपूर, श्रद्धा कपूर, राना दगुबाती जैसे कलाकार शामिल है। सुशान के पिता के के सिंग द्वारा दर्ज FIR के बाद से आक्टरस और उनके परिवार के लिए मुश्किले खड़ी हो गई हैं, जिसमें उन पर कई तरह के आरोप लगाए गए हैं। अब रिया के कॉल डेटेल में आमर खान का भी नाम सामने आया है। रिपोर्ट के मुताबिक रिया ने एक बार आमर खान को फोन किया था और इसके बाद आक्टर ने जवाब में उन्हीं तीन SMS किये थे। IANS को इंडस्ट्री के सूथरों से ये जानकारी हाथ लगी है कि CDR लिस्ट में आमर खान का भी नाम सामने आया है। आपको बता दें सुशान की मौत पर आमर सल्मान और शाहरुक तीनों खान की अब तक की चुपी बहस का मुद्दा रही है। इस कॉल रिकॉर्ड में 30 कॉल रकुल प्रीत को करने की बाद भी सामने आई है और पदले में उन्होंने 14 बार कॉल किया है। दोनों की बीच दो SMS भी एक्सचेंज किये गए। CDR रिपोर्ट में ये भी सामने आया है कि रिया की आशकी टू आक्टर आदित रोय कपूर से भी कई बार बात चीत हुई थी और उन्होंने आक्टर को 16 बार कॉल किया और उन्होंने जवाब में 7 कॉल किये। इसके अलावा उन्होंने श्रधा कपूर को भी तीन बार कॉल किया और बदले में उन्होंने दो बार किये थे। इन सब के अलावा रिया ने बाहुबली फेम आक्टर राना दगुमाती को भी साथ बार कॉल किया था और बदले में आक्टर ने उन्हें चार बार कॉल किया था सरोज खान अब इस दुनिया में नहीं रही रिया की कॉल डिटेल में उनका नाम भी है जिन्हें पांच बार आक्टर ने कॉल किया था CDR डिटेल में महेश भट के साथ बातचीत की भी बात सामने आई है रिपोर्ट के अनुसार रिया चक्रवर्ती ने 8 जून से 13 जून के बीच महेश भट से कई बार बात की थी इन में से नौक ओल आउट गूइंग थी बाकी इनकमेंग ED के सोर्सेस के मताबिक 8 जून से 13 जून के बीच रिया और महेश की बातचीत अचानक काफी बढ़ गई थी वहीं आपको ये भी बताते चलें कि सुशान सिंग राजपूत केस को बिहार से मुंबई ट्रांसफर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने दोनों पक्षों से जवाब मागी थे सुप्रीम कोर्ट में बिहार सरकार ने औरिया चक्रवर्ती की तरफ से लिखित में जवाब दिया गया है वहीं अब सुशान की फैमली की तरफ से जवाब दिया गया है उन्होंने अपने जवाब में इन बातों को जिक्र किया है हमारे सहियोगी चैनल टाइम्स नौ के पास सुषान सिंग राशपूत की तरफ से लिखित जवाब में क्या कुछ कहा गया है इसकी कौपी है सुषान के परिवार का कहना है कि जूरिस्डिक्शन पर सवाल नहीं उठाया जा सकता है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि CBI जाचपूरी तरे से बैद है सुषान सिंग राशपूत के परिवार ने अपने जवाब में आगे कहा कि पटना में कारवाई के पीछे कारण है मुंबई पुलीस द्वारा अभी तक कोई कारवाई नहीं की गई है मुंबई पुलीस पर कोई विश्वास नहीं है वहीं सुषान सिंग राशपूत की फैमली के वकील विकास सिंग का कहना है मैंने हमेशा मुंबई पुलीस को प्रोफेशनल फोर्स कहा है लेकिन किसी कारण से इस मामले में मुंबई पुलीस पूरी तरे से गलत दिशा में चली गई है इसलिए परिवार को पठना पुलीस से संपर करना पड़ा आपको बता दे सुषान सिंग राजबूत की मौत के मामले में रिया चक्रिवर्टी ने सुप्रीम कोट में याचका दी थी कि केस को बिहार से मुंबई ट्रांसफर कर दिया जाए तो वही 11 अगस्त को इस केस की सुप्रीम कोट में सुनवाई हुई थी विरो रिपोर्ट नव भारत ताइम्स